इस साल India में वनडे वर्ल्ड कप होने वाला है और कुछ खबरें ऐसी आ रही हैं कि वर्ल्ड कप का जो शेड्यूल है वो लीक हो चुका है। कुछ रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि वर्ल्ड कप का शेड्यूल जो है वो सामने आ चुका है। और आपको बता दें कि team india के जो नौ मैचेस होने वाले हैं वो कब, कहां और किस टीम से होने वाले हैं ये भी सामने आ चुका है। आपको इस वीडियो में हम यही बताएंगे। चलिए जानते हैं कि किस टीम से कब और कहां team india के मैचेस होने वाले हैं। पहला मैच जो है India का वो India और ऑस्ट्रेलिया के बीच होने वाला है अक्टूबर आठ को चेन्नई के चेपॉक स्टेडियम में। दूसरा मैच जो है वो India और अफगानिस्तान का होगा ग्यारह अक्टूबर को दिल्ली में। तीसरा मैच जो है वो सबसे बड़ा मैच है India और पाकिस्तान के बीच, वो मैच खेला जाएगा पंद्रह अक्टूबर को ये मैच खेला जाएगा अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में। चौथा मैच जो है वो इंडिया वर्सेस बांग्लादेश का है, उन्नीस अक्टूबर को ये मैच खेला जाएगा पुणे में। India और न्यूजीलैंड का जो है वो पांचवा मैच है वो बाईस अक्टूबर को खेला जाएगा धर्मशाला में। और उसके बाद से फिर India और इंग्लैंड के बीच में मैच खेला जाएगा उनतीस अक्टूबर को लखनऊ के इकाना स्टेडियम में। फिर India और क्वालिफायर के बीच में मैच होगा, जो क्वालिफायर मतलब जो टीम क्वालिफाई करके आएगी नवंबर दो को वो मैच खेला जाएगा मुंबई में। उसके बाद से फिर होगा India और साउथ अफ्रीका का मैच जो पाँच नवंबर को खेला जाएगा कोलकाता में। और उसके बाद फिर India और क्वालिफायर टीम के बीच में मैच होगा जो क्वालिफाई करके आएगी जो टीम ग्यारह नवंबर को बैंगलोर में होगा। लेकिन आप पंद्रह अक्टूबर की जो तारीख है वो नोट कर लीजिए, क्योंकि आपको बता दें कि पंद्रह अक्टूबर को India और पाकिस्तान के बीच में महामुकाबला होने वाला है। इस मैच को देखने के लिए दोनों देशों के जो फैंस हैं वो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं और बहुत ही ज़्यादा रेवेन्यू भी आता है इस मैच से, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा कांटे की टक्कर होती है इस मैच में। और सब लोग ये वेट करते हैं कि India इस मैच में ज़रूर जीते, कोई मैच में जीते या नहीं जीते, लेकिन पाकिस्तान के अगेंस्ट सब यही चाहते हैं कि India ज़रूर से ज़रूर जीते। आप कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं वर्ल्ड कप के लिए, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। और साथ ही साथ Toofan Sports को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।